दोस्तों, आज की इस वीडियो में मध्य प्रदेश में जो अभी 8 अगस्त 2021 को CPCT का एग्ज़ाम हुआ है, उस एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मैं उन क्वेश्चनों को इस वीडियो में लेकर आया हूं। दोस्तों, अगर आप CPCT Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हें देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के एग्ज़ाम में क्वेश्चन, इस एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा, जाते हैं और आगे क्या पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप मध्य प्रदेश CPCT Exam की तैयारी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के माध्यम से करना चाहते हैं तो आप परीक्षा ऐप की टेस्ट सीरीज को परचेस कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी अच्छी टेस्ट सीरीज दी गई है। परीक्षा ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और जैसे ही आप टेस्ट सीरीज परचेस करते हैं तो आप है MP exam 15 कूपन कोड का यूज करके 50% डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि आधी कीमत में टेस्ट सीरीज को खरीद सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसमें बावन क्वेश्चंस जो होते हैं वह कंप्यूटर से पूछी जाती हैं। पाँच नंबर का फिर एक रीडिंग कंप्रेशन होता है और अठारह नंबर के क्वेश्चन तीन सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं, जिसमें कि छः छः क्वेश्चन छः छः नंबर के होते हैं, जो कि मैथ, रीजनिंग और जीके से होते हैं। इस तरह से इसमें देखा जाए तो टोटल पचहत्तर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होते हैं और सभी तीनों सेक्शन में आपको 50% का स्कोर करना अनिवार्य होता है, तभी आप इसमें क्वालिफाई क्यू है माने जाते हैं। तो आपको सभी तीनों सेक्शन की तैयारी अच्छे से करनी होगी और हम इसमें देखने वाले हैं सबसे पहले बावन क्वेश्चन कंप्यूटर के, जो किस टाइप के पूछे गए थे, जो कि यहाँ आठ अगस्त 2021 शिफ्ट तीन के जो पेपर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, वह क्वेश्चन आप यहाँ देख सकते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें खाली स्थान दिया हुआ है, मैं स्टोर करके फाइल को व्यवस्थित रखा जाता है, यानी कि किसमें स्टोर करके फाइल को व्यवस्थित रखा जाता है, तो फोल्डर में किसी भी फाइल को स्टोर करके व्यवस्थित रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक पूरे प्रोग्राम को मशीन की भाषा में परिवर्तित करने वाला टूल क्या कहलाता है? तो कंपाइलर उसे हम बोलते हैं, जो कि पूरी मशीन की भाषा में परिवर्तित करने वाला टूल कहलाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर प्रणाली सिस्टम सबसे तेज मेमोरी होती है? तो वह होती है कैशे मेमोरी, काफ़ी फास्ट मेमो तेज मेमोरी होती है। नवीनतम प्रौद्योगिकी संदर्भ के अनुसार हार्ड डिस्क अनुसार हार्ड ड्राइव की भंडारण क्षमता को किसमें मापा जाता है? तो टेराबाइट में इसे मापा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट, प्रिंटर के माध्यम से एक छवि प्रिंटर के माध्यम से एक छवि की आउटपुट को अक्सर क्या कहा जाता है? तो इसे हार्ड कॉपी कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आगे भी कई इंपॉर्टेंट वीडियो इस चैनल पर लाता रहूँगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी कुंजी को टॉगल कुंजी के रूप में भी जाना जाता है? तो नंबरिक लॉक वाली जो कुंजी होती हैं उन्हें हम टॉगल कुंजी के नाम से जानते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली है? तो एम एस एक्सेस डेटाबेस प्रबंधन प्रणाली यानी कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है के अंतर्गत आता है। डेटा प्रकार का उपयोग केवल संस्थाओं को स्टोर करने के लिए किया जाता है। तो क्या नंबर डेटा प्रकार का उपयोग केवल संख्याओं को स्टोर करने के लिए यूज किया जाता है। द्वितीय मेमोरी में से सीपीयू सूचना को कैसे पढ़ता है? तो इसका आंसर आप यहाँ देख सकते हैं। पहले सूचना को मुख्य मेमोरी में स्थानांतरित किया जाता है और वहाँ से सीपीयू पढ़ता है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यह बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम किसी भी एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहे हैं तो इसके पुराने जो पिछली ईयर में जो क्वेश्चंस हुए हैं, जो एग्ज़ाम हुए हैं, उन क्वेश्चन को हम एक बार अच्छे से रीड कर लें, क्योंकि इन्हें देखकर हमें आइडिया तो लग ही जाता है कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और हम उसी के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को भी आगे मेंटेन करके चल सकते हैं। तो आप यहाँ देखिए, यह क्वेश्चन पेपर आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि CPCT का एग्ज़ाम क्लियर करना मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में अपने आप में ही एक टफ चैलेंज रहता है, क्योंकि इसमें सभी में तीनों सेक्शन में 50% का स्कोर करना अनिवार्य होता है और इसके बाद जो रहता है वह टाइपिंग का रहता है। हिंदी इंग्लिश टाइपिंग यानी कि दोनों में भी आपको 50-50% का स्कोर करना अनिवार्य रहता है। इसलिए इसकी तैयारी आपको बहुत ही अच्छे से करनी होगी, आपको इस पर बराबर ध्यान देना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ईपी रोम का पूरा रूप क्या है? तो यहाँ पर इसका रूप आप यहाँ देख तक देख सकते हैं, erasable programming programmable read only memory, इसका फुल फॉर्म होता है किसका? ईपी रोम। आप यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देख लेते हैं, इनमें से किसका उपयोग स्वचालित टेलर मशीनों या सार्वजनिक सूचना बूथों में किया जाता है? तो टच स्क्रीन का यूज किया जाता है। Next, inkjet printer in in sorry inkjet colour printer में न्यूनतम कितने कार्ट्रिज होती हैं? तो न्यूनतम इसमें दो कार्ट्रिज होती हैं। लाइनक्स में छिपी हुई फाइलों सहित सभी फाइलों को सूचीबद्ध करने के लिए इस, इस कमांड के साथ किस विकल्प का यूज किया जाता है? तो माइनस ए विकल्प का यूज किया जाता है। दिए गए विकल्पों में से कौन एम एस एक्सेस में विंडो को दो फाइलों फलकों में विभाजित करता है? तो डिजाइन व्यू इसका आंसर है। नेक्स्ट, ओपन ऑफिस कैल्क में फंक्शन का क्या आउटपुट होगा, यानी कि इस फंक्शन का क्या आउटपुट होगा? तो इसका ट्रू आउटपुट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के द्वारा पेश किया गया था। किसके द्वारा? सेंट्रोनिक्स के द्वारा पेश किया गया था। क्या? पहला dot matrix printer. Next question, codec एक डिवाइस या सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग डिजिटल मीडिया फाइल जैसे वीडियो या गीत को संपीड़न अथवा असंपीड़न यानी कि कंप्रेस या डिकम्प्रेस करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट, सर्वर से क्लाइंट अनुरोध के मामले में क्लाइंट और सर्वर के बीच मध्यस्थ के रूप में का कौन कार्य करता है? तो प्रॉक्सी सर्वर का यूज होता है। नेक्स्ट, यदि आप तीन पृष्ठ के दस्तावेज की दो प्रतिलिपि मुद्रित करते हैं और उन्हें कलेक्ट कोलेक्ट करने का विकल्प नहीं चुनते हैं तो क्या होता है? तो पृष्ठ निम्नांकित क्रम में मुद्रित होंगे, जैसे कि वन वन टू टू और थ्री थ्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो यह सभी operating system M S DOS, Windows seven, Linux है, ओपेरा है, यह जो कि यह ब्राउज़र है। नेक्स्ट, कंप्यूटर बूटिंग के संदर्भ में कंप्यूटर बूटिंग के संदर्भ में बी आई ओ एस वायोस का क्या अर्थ होता है? तो इसका full form basic input output system इसका फुल फॉर्म होता है। Next question, assembler source code को सहेजने के लिए कौन से फाइल फॉर्मेट का उपयोग किया जाता है? तो इसे डॉट ए एस एम का फाइल फॉर्मेट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकृत पहुंच आमतौर पर अपने उपयोगकर्ता नाम यानी कि यूजर नेम और क्या डालने पर, पासवर्ड डालने पर मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कई वेबसाइटें अपनी सुरक्षा और पहचान को परिभाषित करने के लिए क्या करती हैं? प्रमाण पत्र यानी कि सर्टिफिकेट का यूज करती हैं। लेजर प्रिंटर लेजर प्रिंटर निम्न में से कौन सी समस्या के कारण एक काला पृष्ठ प्रिंट करता है? तो प्राथमिक कोरोना के लिए कोई पावर नहीं, इसका आंसर ये है no power to primer primary corona. ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक हार्डवेयर नेटवर्क टोपोलॉजी दो या दो से अधिक विभिन्न नेटवर्क टोपोलॉजीज का संयोजन होता है। नेक्स्ट, निम्न में से किस संख्या पद्धति में आंकड़े निरूपित करने के लिए केवल दो भिन्न प्रतीकों का उपयोग किया जाता है? तो वह होता है द्विआधारी यानी कि binary. Next, I B V four पति की लंबाई क्या होती है? तो इसकी लंबाई जो होती है वह बत्तीस बिट्स बत्तीस बिट्स होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एम्पलीट्यूड और फ्रिक्वेंसी के बीच संबंध को किस प्रकार दर्शाया जाता है? तो फ्रिक्वेंसी डोमेन प्लाट के रूप में इसे दर्शाया जाता है। पिंग कमांड निम्नलिखित में से किसके लिए उपयोगी नहीं होती है? तो नेटवर्क से जुड़ी मशीनों के पासवर्ड को बदलने के लिए उपयोग नहीं होती है। एम एस पावर पॉइंट 2007 में क्लाइंट सॉर्टर कमांड किस रिबन टैब के अंतर्गत पाया जाता है? तो व्यू टैब के अंतर्गत पाया जाता है। किसमें? एम एस पावर पॉइंट 2007 में। एम एस एन एक एम एस एन एक ऐसी वेब सर्विस है जिसे सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किया गया था? तो जिसे सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बनाया गया था, यानी कि पेश किया गया था। आप निम्न में से किस टैब का उपयोग करके वर्ड दस्तावेज में पृष्ठ संख्या ऐड कर सकते हैं? तो वह इंसर्ट का यूज करके हम ऐसा कर सकते हैं। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में कर्सर बिंदु के बाईं ओर एक शब्द को मिटाने के लिए सही कुंजी या कुंजी संयोजन क्या होता है? तो C T R L plus back space होता है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड 2016 के किस मेनू टैब में अगला फुटनोट विकल्प उपलब्ध होगा? तो रेफरेंसीज में यह हमें मिलता है। एम एस पावर पॉइंट में स्लाइड शो मोड में पावर पॉइंटर को पेन में बदलने के लिए कुंजी संयोजन क्या होता है? तो C T R L plus P इसका कुंजी संयोजन होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पाई चार्ट का प्रकार नहीं है? तो लाइन जो है वह पाई चार्ट का प्रकार नहीं है। प्रत्येक बार में एक ही क्रम में सूचना यानी कि इन्फॉर्मेशन को प्रस्तुत करने के लिए एम एस एक्सेल में स्टैक्ड चार्ट का उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब आप एम एस वर्ड 2016 में create group of mailing tab में इन्वेलोप के आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा? इनवेलोप्स एंड लेबल्स संवाद डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा एक लोकप्रिय वेब खोज इंजन दुनिया भर में उपयोग किया जाता है? तो वह है गूगल, जो कि सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है और सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीमेल में टैब का उपयोग बिलों और कथनों की अधिसूचनाओं के लिए किया जाता है। किसका? अघटन यानी कि अपडेट। जीमेल में अपडेट टैब का उपयोग बिलों और कथनों की अधिसूचनाओं के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लाइन चार्ट नहीं है? तो रडार विकल्प जो है वह लाइन चार्ट नहीं है।
हमको चयनित पैराग्राफ में शिफ्ट प्लस एफ थ्री का प्रयोग करके भिन्न परिवर्तन केस लागू कर सकते हैं। क्या तीन भिन्न परिवर्तन केस लागू कर सकते हैं? दीपू एम एस वर्ड दस्तावेज मुद्रित करने के लिए साइज मेनू पर किसी भी मानक पेपर आकार का उपयोग नहीं करना चाहती हैं। इस स्थिति में उसे मोर पेपर साइज पर क्लिक करना होगा, जो साइज मेनू के हैं किसके नीचे की ओर होते हैं। नेक्स्ट, हेडर और फूटर। हेडर और फूटर में क्या अंतर होता है? तो हेडर और फूटर में हेडर को ऊपर रखा जाता है जबकि फूटर नीचे होता है। ठीक है friends, next question, M S Excel 2000 और 2003 में मैक्रोज को कैसे सक्षम किया जाता है? तो in macros Excel navigate to tell tools tab और इसके बाद मैक्रो, इसके बाद सिक्योरिटी का यूज करके हम मैक्रोज को सक्षम यानी यूज कर सकते हैं मैक्रोज का। एम एस एक्सेल में मैक्रोज लिखकर लिखकर इनमें से कौन सा फंक्शन, फंक्शन प्राप्त नहीं किया जा सकता है? तो डेटा और टेक्स्ट कंप्रेशन कंप्रेशन का फंक्शन प्राप्त नहीं किया जा सकता है। डॉलर डालने के लिए आपको कीबोर्ड पर किन कुंजियों को दबाने की आवश्यकता है? तो शिफ्ट प्लस फोर कुंजियों की दबाने की आवश्यकता होती है। एम एस वर्ड के फाइंड एंड रिप्लेस फीचर में फाइंड what शब्द खोजा जाने वाला शब्द है और प्रतिस्थापन के लिए शब्द कौन सा होता है? रिप्लेस विथ प्रतिस्थापन के लिए होता है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में इंडेंट और स्पेसिंग टैब में कितने नियंत्रण होती हैं? तो इसमें तीन नियंत्रण होती हैं। किसमें? एम एस वर्ड में इंडेंट और स्पेसिंग टैब में। नेक्स्ट क्वेश्चन, विंडोज सेवन और विस्टा में आप स्टिकी कुंजी कैसे लागू चालू करते हैं? तो शिफ्ट बटन लगातार पाँच बार दबाकर हम इसे चालू कर सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, विंडोज में आप सिस्टम प्रॉपर्टीज को किस कुंजी संयोजन का प्रयोग करके खोल सकते हैं? तो इसके लिए हम दोस्तों विंडोज की के साथ प्यूस और ब्रेक की का यूज करके हम इसको खोल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आठ अगस्त के क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे यहाँ कंप्लीट हुए बावन क्वेश्चन कंप्यूटर के। अब देखते हैं इसमें पाँच नंबर का रीडिंग कंप्रेशन होता है जो कि स्टोरी बेस्ड होता है, जिसमें हिंदी और इंग्लिश में एक स्टोरी दी जाती है, आपको उस स्टोरी को पढ़ना होता है। आप यहाँ देख सकते हैं एक टॉपिक दिया जाता है, एक कहानी दे दें या कुछ भी कोई स्टोरी दे दें, उस स्टोरी को आपको अच्छे से पढ़ना है। जिसके बाद पाँच क्वेश्चन दिए जाएंगे, उन क्वेश्चनों का आंसर आपको इसी स्टोरी में से फाइंड करके उनका जवाब देना है। इसमें आप इजीली तरीके से पाँच नंबर आसानी से गेन कर सकते हैं। मेन मैंने देखने वाली बात इसमें जो होती है वह होती है कि आप कितनी जल्दी से एक बार में ही स्टोरी को पढ़ सकते हैं अच्छे से समझकर, तो वह काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। यही आपका इस एग्ज़ाम में यह लेवल देखा जाता है। और इसके बाद दोस्तों फिर रहती हैं तीन सब्जेक्ट, मैथ, रीजनिंग और जीके, जो कि छः छः क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं और छः छः नंबर के ही होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यह क्वेश्चन भी काफ़ी मीडियम लेवल के रहते हैं, जिसमें कि सिंप्लीफिकेशन, एज रिलेटेड, अम, आ, वो अनुपात, समानुपात, साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, डिस्टेंस, ट्रेन वगैरह और प्रायिकता, त्रिकोणमिति वाले ये सभी सवाल इसमें पूछे जाते हैं। और इसके बाद रहता है general reasoning, general mental ability and reasoning, जिसमें भी छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यह भी काफ़ी इजी लेवल से पूछे जाते हैं। आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करके इसमें भी अच्छा स्कोर, यानी कि कहने की बात यह है पूरा पूरा आप इसमें स्कोर प्राप्त कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं धीरे चलने का, दुर्बल होने से वही संबंध है, जो वाद विवाद करने का, इस टाइप के क्वेश्चंस यहाँ हमें देखने को मिल जाते हैं। अनुक्रम दे देंगे, अक्षर संख्या का सीरीज दे देंगे कोई, तो इस टाइप क्वेश्चन है। और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन होते हैं छः, तो इसमें दोस्तों जीके से क्वेश्चन बनते हैं जो कि कहीं से भी पूछ सकते हैं, साइंस से, इंडिया के लेवल से, भौगोलिक, फिजिक, शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन पहली बार किस वर्ष में हुआ। तो इसके लिए दोस्तों आप अच्छे से तैयारी अपनी प्रिपेयर कीजिएगा, क्योंकि सभी सेक्शन को आपको इसमें स्कोर करना अनिवार्य होता है पचास परसेंट का, तभी आप इसमें क्वालिफाई माने जाते हैं। यहाँ है वीडियो कंप्लीट हुई जो अभी अगस्त में एग्ज़ाम हुए थे, आठ अगस्त में, तो यहाँ कंप्लीट हुए। अब हम आगे के नेक्स्ट जो पेपर होंगे उसके क्वेश्चंस हम और भी वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। तो आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।